प्रेंस आप सबका स्वागत है मेरी चैनल वभीता की रसोई में आज की रेसीपी है पनीर की सब्जी चलो फ्रेंस बनाना ही स्टार्ट करते हैं फ्रेंस मैंने यह पनीर को अच्छे से धोकर काट लिए हूँ आज हम इसका रेसीपी बनाएंगे मैंने यहां कड़ाई चला दिया है गरम होने के लिए कड़ाई कोन गरम होने देते हैं कड़ाई यहां गरम हो गई है इसमें हम तेल डालेंगे सरसुका तेल तेल यहां गरम हो गया अच्छे से इसमें हम कटावा पनीर डालेंगे करेंगे इसे में अच्छे से फ्राइब कर लिया है इसे अब हम निकाल लेते हैं मैंने यह सारा फ्राइब कर लिया है यह बंद कर देते हैं मैंने यह चार टमाटर लिये हैं टमाटरों को मैंने पीस लिया है यहां पर मैंने दो प्याज लिया है प्याज को भी मैंने पीस लिया है और यहां पर हरी मिर्च लैसा नद्रग सब इसमें मिक्स है काली मिर्च इसा भी मैंने शिल्वर्ट्य पर पीस लिया है यहां पर मैंने फल्दी पावडर एक चमच लिया एक चमच ग्रम मसाला एक चमच धनिया पावडर यहां पर नमक लिया है स्वादनु सर्थ कि यहां पर मैंने तेज पत्ता लिया है चार अब बाकी के खड़ा मसाला आई है कि मैंने इस टेल में पनीर को फ्राई किया था इसी टेल में मैं बनाऊंगे मैं यहां पर तेज पत्ता ले रिम और खड़ा मसाला यहां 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 प्यास को फड़ा वों लेंगे लिए अग्या प्यास को अफ्छी से भूल लिया इसमें अबाँ तिग बावा तमाटा डालेंगे प्यास तमाटा को अफ्छी से भूल लेंगे तोबीक दक ही मासाला नहीं डाला है बिशा लिख ज Кार्ष पहों के लाटीघ हार टॉर लिख्ता स्पाइच ही भीघ थे किना टियाजकु मुस्टी प्रिविन शालड आलोंगि, हल्दी पावडर, प्रिवाप प्रिवाप भीज चुट। प्रिवाल्ड़ प्रिवाप प्रिवाप नालोंगि, ह्ल्योदी अजयाम्तोप। अजयाएव प्रिवाप मैं गेंगो दॉट। अब दाई नहीं डाला है आप चाहें तो डाल सकते हो मैं बिना दाई क्या बना रही हूं मैंने यह मसाली को अच्छे से बूंग लिया है यह देखें और बीट लुप पर आ रही है मसाली को छोड़के लिए अब फ़ोड़ा पानी लालेंगे के लिए मैंने पानी राल दिया है ग्रेवी के लिए इसको मच्छे से बोईल कर लेते हैं इसमें बोईल आ गई है कराई किया हूं पनीर हम डालेंगे इसको मच्छे से फोईल होनी देते हैं आप देख सकते हैं यह बहुत अच्छे से हो गया है इसे थोड़ा और पकाएंगे और अब हम बहुत अच्छे से बन गया है इसमें रफिवम दन्य पतर दालेंगे यह पोई मने धनिय पतर लिया है उसमें अच्छे सिफ्ड़ा लीटे अ है हम पर बन कर देते हैं और सर्फ करते हैं अब प्रेंट्स हमारी रेसिपी बन करते हैं आप रोटी या चावल के साथ खाव सकते हो खाने में बहुत स्वाधिश्ट लगती है आप सब भी घर पे बना कर खाईए और हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक किजिए सब्सक्राइब किजिए शेर किजिए और कमेंट फिर मिलते हैं लेसिपी साथ थैंक यू